आज के इस class में सबसे पहले हम लोग GK और Current Affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का revision करेंगे और लास्ट में आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का विजेता कौन है? तो ये आपका पुरुष हॉकी एशिया कप है और कहाँ पे आयोजित हुआ था? जकार्ता इंडोनेशिया में। और इसका विजेता बना है दक्षिण कोरिया और इसने किसको हराया है? तो उपविजेता है आपका मलेशिया। तीसरे स्थान पे इसमें भारत रहा, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, भारत का स्थान ये आपका तीसरे स्थान पे रहा। और भारत ने किसको हराया था? तो भारत ने जापान को हराया था। पुरुष हॉकी एशिया कप कहाँ पे आयोजित हुई थी? जकार्ता इंडोनेशिया में, विजेता दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट हमारा है बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित महिलाओं की बैडमिंटन चैंपियनशिप, ठीक है। तो ये महिलाओं की बैडमिंटन चैंपियनशिप है, कौन सा कप है? तो उबेर कप 2022, ठीक है। तो उनतीसवां इसका क्रम था। उबेर कप 2022 इसका खिताब किसने जीता? तो उबेर कप का खिताब जीत लिया है दक्षिण कोरिया ने, ठीक। तो ये भी आप याद रखना कि पुरुष हॉकी एशिया कप भी दक्षिण कोरिया ने जीता है और उबेर कप भी किसने जीता है? दक्षिण कोरिया को, दक्षिण कोरिया ने। और इसने किसको हराया है? तो चीन को हरा करके ये आपका उबेर कप जीता है बैडमिंटन चैंपियनशिप। और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? जो आपका उबेर कप है इसका आयोजन हुआ था बैंकॉक थाईलैंड में। पुरुष हॉकी एशिया कप का आयोजन कहाँ हुआ था? तो जकार्ता इंडोनेशिया में। अगला है हमारा जनवरी 2022 में हुई सी ड्रैगन 2022 अभ्यास में कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो जनवरी 2022 में हुई थी आपकी सी ड्रैगन अभ्यास, ठीक है ना। इसमें आपके जो क्वाड कंट्रीज हैं यानी कि भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान, इसके अलावा दक्षिण कोरिया और कनाडा, ठीक है ना। तो क्वाड देश और आपके दक्षिण कोरिया और कनाडा, इन सब ने मिलकर कौन सा अभ्यास किया था? सी ड्रैगन 2022 युद्ध अभ्यास। हाल ही में कौन सा देश नाटो के cooperative cyber defence centre of excellence में, तो ये आपका साइबर डिफेंस का सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है नाटो का, इसमें शामिल होने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? तो ये आपका दक्षिण कोरिया ही है, ठीक है ना। अगला हमारा है दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं यून सियोक योल, ओके। तो ये आपके दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। अब देखते हैं हम लोग ब्रिक्स के बारे में। तो ब्रिक्स की इस वर्ष यानी कि 2022 में बैठक कौन कर रहा है? तो ब्रिक्स में आपका, आपका सी से होता है आपका चाइना, ठीक है। 2022 में चाइना कर रहा है। पिछले साल 2021 में किसने किया था? तो वो आपके इंडिया ने किया था। अगर आपसे 2023 का पूछा जाएगा तो इसके बाद सी के बाद एस वर्ड आता है तो आपका साउथ अफ्रीका, ठीक है ना। तो 2023 में इसकी सारी बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? South Africa. याद रखना ब्रिक्स में कितने देश हैं? तो ब्रिक्स में कुल 5 देश हैं। और इस 2001 में इसकी संकल्पना किसके द्वारा दी गई थी? तो जिम ओ नील के द्वारा इसकी संकल्पना 2001 में दी गई थी। जून 2006 में ब्रिक के नाम से ये 4 देशों के साथ स्थापित होती है, ठीक है ना, यानी कि ब्राज़ील, रसिया, इंडिया और चाइना, बी आर आई सी, 4 देशों के साथ ये जून 2006 में स्थापित होती है। इसके बाद 16 जून 2009 को इसकी जो है पहली बैठक होती है, कहाँ पे? रूस के ये यकातेरिनबर्ग में, ठीक है ना। तो रूस के यका-, यकातेरिनबर्ग में पहली बैठक होती है 2009 में और 2010 में इसमें जो है दक्षिण अफ्रीका भी शामिल हो जाता है और इसका नाम क्या बन जाता है? तो इसका नाम बन जाता है ब्रिक्स, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि ब्रिक्स देशों की बैंक का क्या नाम है, ब्रिक्स देशों ने अपनी एक बैंक की स्थापना की है, ठीक है, तो उसका नाम आप लोग कमेंट करके बताइएगा। कर्नाटक का नवीनतम जो है जिला कौन सा बनाया गया है? तो कर्नाटक का जो नवीनतम जिला है वो इकतीसवां जिला बना है, ठीक है। पहले कर्नाटक में तीस जिले थे, अब इकतीसवां जिला किसे बनाया गया है? तो विजयनगर को इकतीसवां जिला बनाया गया है। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम है और इसका ये दूसरा क्रम था, ठीक है। और इसका आयोजन किया गया था बेंगलुरु कर्नाटक में और इसमें प्रथम स्थान पे कौन रहा? तो प्रथम स्थान पे आपका जैन यूनिवर्सिटी रही, जो कि कहाँ की है? तो ये बेंगलुरु की ही जो है यूनिवर्सिटी है, जैन यूनिवर्सिटी, और बेंगलुरु में ही इसके आयोजन भी किए गए थे। इसके शुभंकर का नाम क्या था? तो इसके शुभंकर का नाम था आपके वीरा, ओके। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स के शुभंकर का क्या नाम था, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। अगला हमारा है जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जोग या गरसोप्पा इसी को दो है, जोग, जोग जलप्रपात भी कहते हैं या फिर गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, ठीक है। ये आपके शरावती नदी पर स्थित है और कहाँ पे? कर्नाटक राज्य में ये स्थित है। भारत में काफ़ी का उत्पादन में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? तो सबसे ज़्यादा काफ़ी का उत्पादन कहाँ पे होता है भारत में? तो ये होता है आपके कर्नाटक राज्य में। विश्व में कहाँ पे होता है? तो विश्व में होता है आपके ब्राज़ील में, ठीक है ना। और अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि ब्राज़ील में काफ़ी के बागानों को क्या कहा जाता है, तो उसको बोला जाता है आपके फजेंडा, ठीक है। और इसमें जो है काफ़ी बंदरगाह, विश्व का काफ़ी बंदरगाह कौन सा है, वो भी आपके ब्राज़ील में स्थित है। ये आप लोग को कमेंट करके बताना है विश्व का काफ़ी बंदरगाह कौन सा है। सिंधु नदी की सबसे लंबी सहायक नदी अगर आपसे पूछ ली जाए तो ये है आपकी चेनाब नदी, ठीक है। और इसके अलावा जो है आप याद रखना कि चेनाब नदी पर क्या-क्या स्थित है, तो सलाल बांध, बगलिहार जल विद्युत परियोजना, दुलहस्ती परियोजना, पाकलदुम परियोजना और रतले विद्युत परियोजना, ये सब किस पे स्थित हैं? तो ये आपका सलाल हो गया, बगलिहार हो गया, दुलहस्ती हो गया, पाकलदुम हो गया और रतले, ठीक है। ये सब की सब जो है आपके चेनाब पर स्थित हैं, तो आप याद रखिएगा, ठीक है ना। चेनाब को वेदों में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका प्राचीन नाम क्या था? अस्कनी, ठीक है। अस्कनी इसका जो है प्राचीन नाम था। और झेलम का प्राचीन नाम क्या था? तो इसका नाम था वितिस्ता, ठीक। वितिस्ता जो है झेलम का प्राचीन नाम था, चेनाब का प्राचीन नाम अस्कनी था, Okay. Welcome to exam Sahpathi. आज के इस डेली घटना चक्र और samasamayiki saar की class में हम लोग महत्वपूर्ण Current Affairs और GK का revision कर रहे हैं। ये हमारे सभी Exams के लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि Current Affairs और GK हर एक exam में पूछी जाती है। अगर आप यहाँ पे पहली बार पहुँचे हैं तो आप यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram पे, Instagram पे और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। तो आइए कंटिन्यू करते हैं आज की class को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जून 2022 में one nation one ration card को लागू करने वाला छत्तीसवां और भारत का अंतिम राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? तो ये आपका एक राज्य है, असम राज्य, ठीक है ना। इसने जो है one nation one ration card को लागू किया है। सबसे भारत का सबसे अंतिम राज्य बना है कौन? असम, ओके।
One nation one ration card के लिए जो एप्लीकेशन लॉन्च किया गया था उसका नाम क्या था? तो इसका नाम था मेरा राशन ऐप, ठीक है। तो मेरा राशन ऐप इसका नाम था, ये भी आप याद रखेंगे। अगला हमारा है वर्ष 2009 में शुक्र ग्रह के लिए दाविंची मिशन किसके द्वारा भेजा जाएगा? तो शुक्र ग्रह के लिए दाविंची मिशन भेजा भेजेगा कौन? तो वो है आपका नासा, और ये अमेरिका की जो है स्पेस एजेंसी है। कब भेजा जाएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये आपके दो हज़ार उनतीस में भेजने की घोषणा की गई है। इसरो ने फरवरी 2022 में पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four को जो है किस रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया? तो ई ओ एस का फुल फॉर्म क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, यानी कि पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, ठीक है ना। इसका जीरो फोर ये आपके किस रॉकेट से भेजा गया? तो P S L V C fifty two से भेजा गया है, ठीक है। P S L V C fifty one से अमेजोनिया उपग्रह भेजा गया था। और आपको बताना है कि अमेजोनिया उपग्रह जो है ये किस देश का उपग्रह था जिसे इसरो ने भेजा था, किस देश का अमेजोनिया उपग्रह था। इसी के साथ साथ जो है P S L V C fifty one से जो है सी फिफ्टी वन से सिंधु नेत्र भी भेजा गया था, किसके द्वारा? आपके इसरो के द्वारा, सिंधु नेत्र, ओके। अगला हमारा है कोलंबिया का नया राष्ट्रपति किसे चुना गया है? तो कोलंबिया का जो नया राष्ट्रपति चुना गया है वो चुना गया है गुस्तावो पेट्रो को, ठीक है। ये नाम इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको आप याद रखेंगे। हाल ही में किस देश के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा, तो ये पौधा यानी कि वृक्ष नहीं है, प्लांट है, ठीक है ना। 180 स्क्वायर किलोमीटर में इसका विस्तार देखा गया है और ये कहाँ पे सम, समुद्र के अंदर आपके कहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में पाया गया है। इसका नाम क्या है? पेसो पोसिडोनिया ऑस्ट्रालिज, ठीक है ना। तो ये आपका दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया है ऑस्ट्रेलिया में। हाल ही में किस कंपनी के ब्राउजर इंटरनेट एक्सप्लोरर को बंद कर दिया गया? तो 15 जून को बंद कर दिया गया। किससे? इंटरनेट एक्सप्लोरर को 15 जून को बंद कर दिया गया। और ये किस कंपनी का जो है आपका ब्राउज़र था? तो ब्राउज़र आपका माइक्रोसॉफ्ट का था, ठीक है ना। अगला हमारा है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? अच्छा ये बताइए कि जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर बंद हो गया तो अब इसके पास माइक्रोसॉफ्ट के पास कौन सा ब्राउज़र है? तो उसका नाम है एज, ठीक है ना। तो एज ब्राउज़र अब माइक्रोसॉफ्ट यूज़ कर रहा है, पहले था इंटरनेट एक्सप्लोरर जो कि अब बंद कर दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो हैं ग्रेग बर्कले, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है आईसीसी का? तो आईसीसी का मुख्यालय है दुबई में। सर्वाधिक क्रिकेट विश्व कप खेलने वाली महिला खिलाड़ी, ठीक है ना, सर्वाधिक क्रिकेट विश्व कप यानी कि वर्ल्ड कप खेलने वाली, सबसे अधिक वर्ल्ड कप खेलने वाली महिला खिलाड़ी कौन है जिन्होंने हाल ही में संन्यास लिया है? तो ये आपकी भारत की जो है पूर्व कप्तान थी जिनका ना, क्या नाम था? मिताली राज, ठीक है ना। इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास भी ले लिया क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किन दो महान खिलाड़ियों का निधन हुआ है? तो ऑस्ट्रेलिया के ये आपके दो महान खिलाड़ी थे, पूर्व खिलाड़ी थे, सेन वार्ने और एंड्रू साइमंड्स। इन दोनों का भी हाल ही में क्या हुआ, निधन हो गया है।
नेक्स्ट हमारा है पेट्रोल निर्यातक देशों के समूह ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ओपेक क्या है? तो ये भी आपको याद रखना है, ये पेट्रोल निर्यातक देशों का एक समूह है, ठीक है ना। Organisation of petrol export countries आप कह सकते हो, और इसका जो है मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रिया में। नेक्स्ट हमारा है महत्वपूर्ण संगठन और उनकी सदस्य संख्या और इनका मुख्यालय कहाँ पे है? तो कुछ आपके महत्वपूर्ण संगठन हैं जिनकी सदस्य संख्या और मुख्यालय देख लेते हैं। नाटो में कुल कितने सदस्य हैं? तो नाटो में कुल तीस सदस्य हैं, ठीक है ना। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो उसका मुख्यालय है ब्रसेल्स बेल्जियम में, ठीक। 1949 में इसकी स्थापना हुई थी। अगला हमारा है यूरोपियन यूनियन, इसमें कुल कितने देश हैं वर्तमान में? तो 27 देश हैं और इसका भी मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका भी मुख्यालय आपके ब्रसेल्स बेल्जियम में ही है। आसियान जो है, आसियान में जो है आपके 10 देश शामिल हैं। आसियान का मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है और आसियान में भारत शामिल नहीं है। ये भी आप याद रखना कि आसियान में जो है भारत शामिल नहीं है, लेकिन इस बार जो है आसियान की बैठक कहाँ पे हुई थी? तो आसियान की बैठक नई दिल्ली में हुई थी इस वर्ष, ठीक है ना। लेकिन इसकी अध्यक्षता जो है भारत ने की थी, लेकिन इसका मुख्य आपका इसमें भारत शामिल है नहीं। सार्क जो है इसमें जो है कितने देश हैं? तो सार्क में कुल आठ देश हैं। मुख्यालय कहाँ पे है सार्क का? तो सार्क का मुख्यालय है काठमांडू नेपाल में। बिम्स्टेक में जो है कुल कितने देश हैं? तो बिम्स्टेक में जो है कुल सात देश हैं, ठीक है। मुख्यालय कहाँ पे है बिम्स्टेक का? तो मुख्यालय है इसका ढाका बांग्लादेश में। और बिम्स्टेक की इस वर्ष बैठक कहाँ हुई? तो कोलंबो श्रीलंका में हुई है, ठीक है। इस वर्ष की बैठक कहाँ हुई? तो श्रीलंका कोलंबो में इस वर्ष की बैठक हुई है। सात देश शामिल हैं बिम्स्टेक में। यूएनओ यानी कि आपका संयुक्त राष्ट्र संघ में कुल कितने देश हैं? तो 193 देश हैं। मुख्यालय कहाँ पे है? तो न्यूयॉर्क यूएसए में इसका मुख्यालय है। और एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा है? तो एक सौ तिरानवेवां देश है आपका साउथ सूडान, ठीक है, यानी कि दक्षिणी सूडान। इकोसोक जो है ये आपकी सामाजिक परिषद है, इसमें जो है कितने सदस्य शामिल हैं? तो इसमें आपके चौवन सदस्य शामिल हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इकोसोक का भी मुख्यालय आपके न्यूयॉर्क में है। डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, विश्व व्यापार संगठन में कुल कितने देश हैं? तो इसमें एक सौ चौंसठ देश हैं। और मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुख्यालय आपका है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। एक सौ चौवनवां देश इसमें कौन है? तो वो है आपका अफगानिस्तान। आपका अगला है आईएमएफ, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसमें कुल 190 देश शामिल हैं। मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुख्यालय आईएमएफ का वाशिंगटन डीसी में है। और एक सौ नब्बेवां देश इसमें जो शामिल हुआ है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है एंडोरा। ओके, तो एंडोरा देश शामिल है और आईएमएफ में एक सौ नब्बेवां देश है वो। जून 2022 में किस राज्य ने भारतीय बधिर क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित पहली, तो ये पहली बार आयोजित किया गया था बधिर बधिरों के लिए अंडर 19 टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप, और इसका खिताब जीत किसने लिया है? तो इसका खिताब जीता है आंध्र प्रदेश ने। उपविजेता कौन रहा है? तो उपविजेता रहा है गुजरात।
किर्गिस्तान में आयोजित अंडर 17 एशियाई महिला कुश्ती चैंपियनशिप 2022, तो याद रखना कि एशियाई जो आपकी महिला कुश्ती चैंपियनशिप है अंडर 17 है, ठीक है ना, ये भी याद रखेंगे। कहाँ पे हुई है? किर्गिस्तान में। और किस देश की महिला कुश्ती टीम इसमें प्रथम स्थान पे है? तो भारत की महिला कुश्ती टीम प्रथम स्थान पे है। कुल कितने स्वर्ण जीते हैं भारतीय महिला कुश्ती टीम में? तो सत्रह आठ स्वर्ण जीते हैं। और दूसरे नंबर पे आपका जापान है, तीसरे नंबर पे कौन है? मंगोलिया। नेक्स्ट हमारा है प्रथम ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ पे आयोजित हुए थे? तो प्रथम ग्रीष्मकालीन ओलंपिक आयोजित हुए थे एथेंस ग्रीस में अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में, ठीक। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अभी जो हाल ही में हुआ था वो कौन सा था? वो बत्तीसवां टोक्यो ओलंपिक था, ठीक है ना, बत्तीसवां क्रम का था। अब तैंतीसवां जो अगला होना है, ठीक है, 2024 में आयोजित होगा पेरिस फ्रांस में, ठीक। अगला हमारा है टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा ने कितनी दूर पर भाला फेंक करके स्वर्ण पदक जीता था? तो इन्होंने फेंका था 87.58 मीटर और 7 अगस्त को फेंका था, इसलिए 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस जो है घोषित किया गया है। ओके। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय है लुजैन स्विट्जरलैंड में, ये भी याद रखेंगे आप। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अध्यक्ष हैं इसके थॉमस बाख। ओके। अगर इसको पूछ लिया जाए कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है, तो ये होता है 23 जून को, ठीक है ना। इस बार की थीम क्या थी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस की? तो ये थी together for a peaceful world, ठीक। तो ये आपके अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस की थीम थी together for a peaceful world. संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला राजदूत या फिर अस्थायी प्रतिनिधि जो है किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है रुचिरा कंबोज को, ठीक है। तो नाम याद रखना, रुचिरा कंबोज। इसके पहले आपके कौन? टी एस तिरुमूर्ति थे, ठीक। ये भी आप याद रखना तिरुमूर्ति, क्योंकि अभी हाल ही के जो exam होने वाले हैं उसमें आपको पूछा जा सकता है कि इस महीने में कौन थे, तो अभी इन्होंने नियुक्त किया गया है। ओके। अब देखते हैं 24 जून 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs को। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली किस देश में पाई गई है? तो सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली जो पाई गई है ये पाई गई है आपके कंबोडिया देश में, ठीक है ना। तो कंबोडिया देश में पाई गई है विश्व की सबसे बड़ी मीठे मीठे पानी की मछली। अभी आपको बताया गया कि कंबोडिया के जो है नए राष्ट्रपति किसे जो है चुना गया है, तो आप लोग कमेंट करके बताना। अगला हमारा है विश्व लिवेबिलिटी सूचकांक 2022 के अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? तो विश्व लिवेबिलिटी सूचकांक जारी की गई है 2022 के लिए, और इसमें जो है दुनिया का सबसे रहने योग्य शहर जो है वो बना है आपका वियना, जो कि किस देश का है? तो ऑस्ट्रिया का, ठीक है ना। और भारत के कौन से शहर शामिल हैं? तो भारत में जो है आपका 112वें स्थान पे है दिल्ली और 117वें स्थान पे है मुंबई, ठीक। अंतिम स्थान की अगर बात की जाए इसमें कि सबसे रहने लायक सबसे बुरी जगह कौन सी है, तो वो है आपका दमिश्क, जो कि किस देश में स्थित है? तो सीरिया में स्थित है। ओके।
अगला हमारा है 23 जून 2022 को इसरो के द्वारा भारत के संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी फोर का सफल प्रक्षेपण कहाँ से किया गया? तो याद रखना कि ये इसरो ने किया है, ठीक है, और ये भारत का संचार उपग्रह है जिसका नाम है जी सैट और ट्वेंटी फोर, और ये आपके कोरू फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। कोरू फ्रेंच गुना से लॉन्च किया गया इसरो का जो है संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी फोर, और किस रॉकेट से इसे लॉन्च किया गया? तो एरियन फाइव रॉकेट से इसे लॉन्च किया गया है। ओके, एरियन फाइव से कोरू फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया। अगला हमारा क्या, ये क्या था? जी सैट ट्वेंटी फोर, ठीक है, इसरो का जो है संचार उपग्रह, कम्युनिकेशन सैटेलाइट। नेक्स्ट हमारा है कौन सा एयरपोर्ट अक्षय ऊर्जा से ज़रूरतें पूरी करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है? तो कौन सा ऐसा एयरपोर्ट है भारत का जो अक्षय ऊर्जा से, और अक्षय ऊर्जा में कौन कौन सी ऊर्जा का यूज करेगा? सौर ऊर्जा का छः परसेंट और जल ऊर्जा का चौरानवे परसेंट ये यूज करेगा, ठीक है। तो ये है आपका इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि कहाँ का है? नई दिल्ली का, ठीक है। तो इसमें जो है सौर ऊर्जा का छः प्रतिशत यूज होगा और जल ऊर्जा का चौरानवे प्रतिशत ऊर्जा यूज होगा, और जीरो प्रतिशत यानी कि ये अपना इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने अपने आप को शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य कब तक घोषित किया है? तो शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य घोषित किया है 2030 तक, ठीक है ना। अगला हमारा है किस देश ने अपना पहला घरेलू निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट नूरी का सफल प्रक्षेपण किया है? तो नूरी का सफल प्रक्षेपण किया गया किसके द्वारा? दक्षिण कोरिया के द्वारा। कुछ दिन पहले जब इसका प्रक्षेपण हुआ था तो वो सफल नहीं हुआ था, ठीक है। अब इसका जो है सफल सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है, प्रक्षेपण कर किया जा चुका है। और किस देश का है ये? तो ये आपका दक्षिण कोरिया का है और दक्षिण कोरिया ने इसे स्वदेशी रूप से विकसित किया है। नेक्स्ट हमारा है भारत में आइकिया का सबसे बड़े स्टोर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये होम फर्निशिंग कंपनी है आइकिया, कहाँ की है? तो ये आपके स्वीडन की है, ठीक है ना। तो स्वीडन की होम फर्निशिंग कंपनी है और इसके सबसे बड़े स्टोर का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया है आपका कर्नाटक में, ठीक है। और भारत में ये कितना जो है निवेश कर रही है? तो तीन हज़ार करोड़ रुपए का निवेश कर रही है, ठीक है। और इसमें जो है पचहत्तर परसेंट लोग कहाँ से होंगे? तो पचहत्तर परसेंट इसके कारीगर भारत से शामिल होंगे, ठीक है। तो आइकिया के सबसे बड़े स्टोर का उद्घाटन कहाँ पे हुआ? तो ये कर्नाटक में हुआ है। किसे federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये आईसीसी नहीं है, ये आपका federation of international cricket association है। आईसीसी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं आपके थॉमस बाक, अभी आपको बताया गया था, ठीक है, थॉमस बाक। तो ये आपका कौन है? तो ये आपका federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो वो हैं आपकी लीसा स्टालेकर। और ये किस देश की खिलाड़ी हैं? तो ये आपकी ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। Lisa Sthalekar federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष बनी है।
तेईस से 26 जून 2022 तक कहाँ पर 26वीं सिंधु दर्शन यात्रा का आयोजन किया गया? तो सिंधु दर्शन हमेशा कहाँ पे आयोजित किया जाता है? तो इसका आयोजन किया जाता है आपके लेह लद्दाख में, ठीक है। तो ये आपका इस वर्ष जो है छब्बीसवीं जो है सिंधु दर्शन यात्रा है, लेह लद्दाख में इसका आयोजन किया गया। तेईस से 24 जून 2022 को आयोजित चौबीस चौदहवीं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो याद रखना कि 2022 में जितनी भी अध्यक्षता होगी, चाहे विदेश मंत्री की बैठक हो, रक्षा मंत्री की बैठक हो, ब्रिक्स की, ठीक है ना, ब्रिक्स से संबंधित विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री, कोई भी मंत्री की बैठक हो, तो इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो वो चीन ही करेगा, ठीक। तो ये हमारे महत्वपूर्ण current affairs और GK के revision थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा, तो आप इसको शेयर करेंगे अपने दोस्तों तक। और अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो उम्मीद करता हूँ कि आप लाइक भी कर चुके होंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।